वीडियो हम दो बातें करेंगे। आप पति पत्नी हैं और आपके दो बच्चे हैं तो दूसरा, अभी आपका कोई बच्चा नहीं है। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, ek sabak channel को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। आप पति पत्नी हैं, आपके दो बच्चे हैं, तो आप सोच भी कैसे सकते हो तलाक लेने का? यह दोनों बच्चे आप दोनों की जिम्मेवारी हैं। आप पति हैं तो एक दिन आप एक ऐसे बच्चे से बात करो जिसने अपने पिता को खो दिया हो, मतलब उसके पिता की मौत हो गई है। जैसे ही उस बच्चे से आप उसके पिता की बात करेंगे तो वह बच्चा रोने लगेगा कि वह अपने पिता को अब कभी नहीं देख पाएगा। ऐसे ही आप पत्नी हैं तो एक दिन आप ऐसे उस बच्चे से बात करो जिसने अपनी माँ को खो दिया हो, जिसकी माँ की मौत हो गई हो। तो जैसे ही आप उस बच्चे से उसकी माँ के बारे में बात करोगे तो बच्चा ज़ोर ज़ोर से रोने लगेगा कि वह अपनी मम्मी को कभी नहीं देख पाएगा। चलो, इन बच्चों की तो मजबूरी है क्योंकि मौत तो भगवान के हाथ में है, इसलिए दोनों बच्चे अपनी अपनी जगह रो रहे हैं। लेकिन आप दोनों तलाक लेकर अपने बच्चों का क्या कर रहे हो? क्यों उन्हें माँ या बाप के प्यार के लिए तरसाने की सोच रहे हो? क्योंकि कोर्ट में केस करने के बाद आप दोनों के हाथ में कुछ नहीं रह जाएगा। वह कोर्ट ही फैसला करेगा कि बच्चा किसको मिलेगा। हो सकता है बच्चा माँ को मिले, एक बच्चा बाप को मिले, हो सकता है दोनों बच्चे बाप को मिले या दोनों बच्चे माँ को मिले। तो उन बच्चों के साथ आप एक मेहमान की तरह मिलने जाएंगे, जो भी दिन या समय फिक्स हुआ होगा। तो आप पति हैं, मैं आपको यही कहूँगी कि तलाक लेने से अच्छा है कि आप अपनी पत्नी से, अगर उससे आपकी नहीं बनती है, लड़ाई झगड़ा होता है बात बात में, तो उस पत्नी से बात करना छोड़ दें या उसे उतनी बात करें जो ज़रूरी है। किस लिए? बच्चों की खातिर। तलाक का तो सोचें ही मत। या एक रास्ता है, यह है कि आप अपनी पत्नी को बच्चों के साथ मायके भेज दो और फिर देखो क्या आप उनके बिना रह पाते हो। मतलब आपको जब उनको भेज देना है, आप उनसे कोई संपर्क नहीं करेंगे, उनसे कोई फ़ोन में बात नहीं करेंगे, फिर आप देखो आपके क्या हाल हैं। खर्चा तो फिर भी आपको वैसे ही देना है। और मान लो तलाक के लिए जाते हो तो बच्चे माँ को मिलते हैं तो भी खर्चा आपको ही देना है, तो क्या फ़ायदा? बच्चों के साथ भी नहीं रह रहे, खर्चा भी दे रहे हो, तो क्यों ना पत्नी को ही समझा जाए। हो सकता है उसकी परेशानी भी समझ कर देखो, हो सकता है वो नौकरी करती हो, चिड़चिड़ाई इसलिए रहती है क्योंकि उसने उससे वह सब नहीं हो पा रहा है, घर और बाहर नहीं संभल पा रहा है, उसे सब कुछ देखना होता है। <clears throat> सुबह खाना बनाकर जाना है, फिर नौकरी पे जाना है, नौकरी से आने के बाद बच्चों की पढ़ाई देखनी है, बच्चे भी बहुत तंग करते हैं, पढ़ते नहीं हैं, खाना बनाए, फिर रात को घर की सारी और भी घर के बहुत काम होते हैं, सारी जिम्मेवारी तो औरतों की होती है। आप पति हैं, आप बताओ, आप कमाने जाते हो, इसके अलावा कौन सा घर का काम आप करते हो या कौन सा काम आप करते हो? कोई आप काम नहीं करते। तो इसलिए पत्नी को समझने की कोशिश करो, अगर ऐसा कुछ है जो मैंने आपको बताया कि वह नौकरी की वजह से परेशान है तो। तो नौकरी छोड़ नहीं सकती, घर चलाना है, तो ना अपने आप को सजा दो ना बच्चों को। तलाक लेने की मत सोचो। पत्नी से नहीं बनती तो उससे ज़रूरत की बात करो, पर अपना घर मत खराब करो। अब हम करते हैं दूसरी बात, अगर आपके बच्चे नहीं हैं तो। आप लव मैरिज करने के लिए एक दूसरे के लिए माँ बाप को मरने की धमकियाँ देने लग जाते हो। माँ बाप बेमन मान भी जाते हैं तो शादी के कुछ महीने बाद ही आपकी लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं और अब आप तलाक लेना चाहते हो। जो यह शादी आपने की है, इसमें दो परिवारों की इज्जत जुड़ी हुई है। तलाक को मजाक मत समझो। शादी में पैसा लगता है, समाज के आगे शादी होती है। अगर आपके माँ बाप को समाज को जवाब देना होगा तो आपको भी समाज को जवाब देना होगा। आप पत्नी हैं तो मैं तो आपको यही कहूँगी कि आप अपने आप को बदल लो। लड़कियों को ससुराल में वैसे भी बदलना ही पड़ता है और आपने अपने आप को बदल कर भी देख लिया, पर पति का स्वभाव वैसा ही है। आपको समझ आ गया है कि यह इंसान बदल नहीं सकता है, ना ये बदलेगा, और आप उसके साथ अब और नहीं रह सकती हैं। और आपका जिद है तलाक लेने का, तो आप तलाक लेने की तभी सोचें जब आपके मायके वालों का साथ हो। आप तलाक लेने के बाद मायके जाकर बैठ जाएंगी तो माँ बाप आपसे खुश नहीं होंगे। भाभी ताने मारेगी तो कहीं आपको बाद में पछताना ना पड़े, इसलिए पहली शादी में ही एडजस्ट करें। हर शादी में कोई ना कोई कमी होती है, एडजस्ट करना भी चाहिए। माँ बाप भी आपकी दूसरी शादी ही करेंगे, उनकी तो आप रातों की नींद खराब कर देंगी कि तलाकशुदा बेटी घर आकर बैठ गई। आपके ऑफिस वाले पड़ोसी रिश्तेदारों को क्या आप उन सबको झेल पाएंगी? आप क्या सोचते हैं कि पति छोड़कर आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी? जैसे पहले आप कुंवारी थी, बल्कि ज़िंदगी लड़की की तो और उलझती जाएगी। और अगर आप पति हैं और आपको लगता है कि जो लड़ाइयाँ हो रही हैं वे आप दोनों की वजह से हो रही हैं, और आप तलाक लेना चाह रहे हैं, आप दोनों तलाक लेना चाह रहे हैं, तो लड़ाइयाँ आप दोनों की वजह से हो रही हैं और आप तलाक लेना चाहते हैं तो आप किसी बड़े को बीच में रखें, मतलब अपनी फैमिली से अपनी पत्नी के बारे में बात करो, उसको बिठाकर, अपनी फैमिली को बिठाकर बताओ कि ये मुझसे तलाक लेना चाहती है। अगर बड़े हैं फैमिली, घर के बड़े मेंबर्स को समझाएंगे तो उसे समझ आएगी कि वह कहाँ गलत है। अभी उस उसके मतलब मायके वालों को भी बताओ, पहले अपनी फैमिली को पास बिठाकर बात करो, उसे तब समझ आएगी कि वह कहाँ गलत है, क्योंकि आपकी लड़ाइयाँ तो आप दोनों का बचपना है। तलाक की वजह से माँ बाप को, समाज को जवाब देना पड़ता है। अगर आप फैमिली आपकी नहीं चाहती है कि आप तलाक लो तो आप तलाक मत लो। आप एक बात बताओ, तलाक लेने के बाद क्या करोगे? अकेले ज़िंदगी जियोगे? तो ये कहने की बातें हैं, चाहे पति हो चाहे पत्नी, दोनों माँ बाप आपकी शादी दूसरी करवा कर रहेंगे, तो क्यों तलाक लेना? फिर भी आपको लगता है कि नहीं मुझे तलाक लेना है, आप पति हैं, तो आप अपनी पत्नी से एक साल के लिए अलग रहकर देख लो। वैसे भी आपसी सहमति वाला जब तलाक लेते हैं तो उसमें एक साल की शर्त होती है कि उसमें आपको कानूनी तौर पे एक साल अलग रहना पड़ता है और इस एक साल में अपनी पत्नी से कोई संपर्क मत करो। यह एक साल आपको समझा देगा कि आपको डाइवोर्स लेना चाहिए या नहीं। फिजिकली, मेंटली और इमोशनली आप स्ट्रांग हो जाएंगे। यही एक साल आपको समझा देगा कि आपकी ज़िंदगी उसके बिना अच्छी है और यही एक साल आपको समझा देगा कि आप अपने पार्टनर से प्यार करते हैं। फिर आपको उसकी खूबियों की तरफ ध्यान जाएगा। कभी-कभी क्या होता है, हम साथ रहकर सही फैसला नहीं ले पाते हैं, अलग रहने पर समझ पाते हैं कि दूसरे में क्या खूबियां हैं। बड़ी मजबूरी हो तो ही तलाक लेना, क्योंकि पति पत्नी तलाक तो ले लेते हैं फिर बाद में पछताते हैं। आप दोनों के फैसला यह करना है कि आप कौन सी दिक्कत को झेल सकते हैं, शादी की बाद की दिक्कत या तलाक के बाद की दिक्कत, तभी आप सही फैसला ले पाएंगे। दिक्कतें तो हर जगह ही हैं। अगर पति पत्नी आप सोचते हैं कि दूसरी शादी करेंगे तो क्या गारंटी है कि दूसरा साथी इस जैसा नहीं होगा जिसको आपने छोड़ा, या इससे भी ख़राब मिला तो आप क्या करोगे? फिर मैं दोबारा कह रही हूँ कि आप पति पत्नी की वजह से अगर आपकी लड़ाइयाँ होती हैं तो अपने आप को सुधारने की कोशिश करें। अगर आपकी परिवार वालों की वजह से लड़ाइयाँ होती हैं आप भला आपके पापा, आपकी मम्मी, आपकी बहन या भाई की वजह से लड़ाइयाँ होती हैं, तो उनसे आप अपनी पत्नी को बिठाकर, उनको बिठाकर खुलकर बात करो कि जैसे आपकी छोटी बहन है, बदतमीज़ से बोलती है आपकी बहन वाइफ के साथ, तो समझाओ कि तू ऐसे बोलती है, वो मुझसे तलाक ले रही है। अपनी मम्मी को बोलो वो जो हेल्प लेना चाहती है मेड से आप लेने को नहीं देते हो, वो भी तो नौकरी करती है, या आपके भाई है उसकी उसकी पत्नी उस घर में रह रही है और वो भला जो, जो दिरानी है, जेठानी में लड़ाई हो जाती है, दिरानी बहुत तेज़ है, तो उसको बिठाकर बात करो कि आप लोगों की वजह से मेरे घर में मेरे घर में लड़ाइयाँ, मतलब हम दोनों की लड़ाइयाँ होती हैं और मेरी पत्नी मुझसे तलाक लेना चाहती है। तो उनको बताओ कि मेरी पत्नी आपके बर्ताव की वजह से तलाक लेना चाह रही है, तो इसलिए आप तलाक मत लो, बीवी को मत बदलो, उन लोगों को बदलो, उन लोगों को बदलने को बोलो। और अगर अगर तलाक ले भी लोगे फिर आपकी दूसरी बीवी आ जाएगी, तो ये लोग तो वही के वही रहेंगे, इनका बर्ताव तो वैसे का वैसा रहेगा, आपकी परेशानी तो वही की वही रहेंगी। तो उनको बदलने को कहो। अगर लड़ाई आप दोनों के स्वभाव की वजह से है तो रिश्ता निभाना सीखो। तलाक लेने से दूसरी बीवी आ जाएगी तो उसकी क्या गारंटी है कि उसमें कोई कमी नहीं होगी? आप में भी कमी है तो फिर क्या आप दूसरी बीवी को भी तलाक दोगे? दूसरी शादी में तो पहले से भी ज़्यादा एडजस्ट करना पड़ता है, इसलिए रिश्ता निभाने की आदत डालो। ek sabak चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.